हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे मॉस्कुटो लर्वा को आप एक अल्टरनेटिव फीश पूट की तरह यूज़ कर सकते हैं आप इस तरह एक बरतन में पानी स्टोड करके आप खुले हवा पे बाहर रख सकते हैं मैं इस बरतन में पानी स्टोड करके बाहर रखा था नियर अबूर्ट सेवें डेज तो आप्टर सेवें डेज मैंने देखा इसके अंदर बहुत सरे मॉस्कुटो लर्वा ग्रो किया है फीश को देने से पहले आप इस मॉस्कुटो लर्वा को बहुत ही साब्तानी से कलेट करना होगा एक फ्रेश वाटर में नहीं तो इसके अंदर जो पानी है वो अगर आपका एकोडियम और टैंक में जाएगा तो बैक्टरियल इंफेक्शन और फंगल इंफेक्शन हो सकता ह हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है है आप है तो ऐसे ऑल्टरेंटिफ फीश पूट मैं देख रहा हूँ यह मौस्कुट लर्वा बहुत ही अच्छा है और फिश को भी पसंद आ रहा है तो आप भी दे सकते हैं अगर अगर इस वीडियो को आपको आच्छा लागा तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर नए है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए